नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से एक बार फिर से मैं निधि श्रीवास्तव आप सबका स्वागत करती हूँ। खासतौर से UP Board के कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। तो छात्रों, पूर्व की कक्षा में हमने आपको Sanskrit पद्य पीयूषम का द्वितीय पाठ के विषय में अध्ययन कराया। तो छात्रों, आपको इसमें हमने बताया कि यह पाठ भी पूर्व पाठ की भांति महर्षि वेदव्यास द्वारा रचित महाभारत से लिया गया है, परंतु इस पाठ में महर्षि भृगु और महर्षि भारद्वाज जो है वो आपस में वार्तालाप कर रहे हैं। <coughs> सॉरी छात्रों, इस वार्तालाप में छात्रों वे दोनों श्लोकों के माध्यम से प्रश्न और उत्तर कर रहे हैं। ठीक है, तो छात्रों इसमें क्या प्रश्न और उत्तर हो रहा है? इसमें श्लोकों के माध्यम से यह बात बताई जा रही है कि वृक्षों में भी प्राण होता है, वृक्षों में भी चेतनता होती है, वृक्षों में भी जागृति होती है। इसलिए हमें वृक्षों के साथ सद्व्यवहार करना चाहिए, इसी के बारे में यहाँ बताया गया है। तो छात्रों, पूर्व के अंश में हमने आपको बताया कि महर्षि भृगु ने दो श्लोकों के माध्यम से यह बताया गया कि शरीर हमारा जो है वो पांच भूतों से मिलकर बना है, और ये पांच भूत क्या है? जल, अग्नि, आकाश, वायु और पृथ्वी। इन्हीं पांच भूतों के माध्यम से हमारे शरीर का गति होता है, यानी चलायमान होता है। तो छात्रों, आगे के श्लोकों के माध्यम से महर्षि भृगु और भारद्वाज क्या कह रहे हैं उसको जानने के लिए आइए देखते हैं हम लोग क्लास टेन Sanskrit पद्य पीयूषम द्वितीय पाठ का वृक्षाणां चेतनत्वम का द्वितीय भाग। छात्रों, प्रस्तुत पाठ में श्लोकों का अन्वय और Hindi भाषा में संदर्भ सहित व्याख्या के साथ साथ हमने विशेष पर भी प्रकाश डाला है। ये तीसरा श्लोक है और इसमें भी महर्षि भृगु कह रहे हैं, इत्येतै पंचभिर्भूतैर्युक्तं स्थावर जंगम ततस्तेषां महाभूत शब्दो अयम उपपद्यते। क्या कह रहे हैं? इत्ये इत्येतै सॉरी छात्रों। इत्येतै पंचभिर्भूतैर्युक्तं स्थावर जंगम ततस्तेषां महाभूत शब्दो अयम उपद्यते। ठीक है छात्रों, इस श्लोक का सरलार्थ करने के लिए हमको अन्वय करना है और अन्वय करने के लिए कर्ता, कर्म, क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना, ये अन्वय का नियम है। तो छात्रों अन्वय देखिए, इत एतै संधि कर देते हैं अन्वय में, आपको मालूम है। इत एतै पंच भी भूतै युक्तम स्थावर जंगम अस्ति श्रोत्रम घ्राणम रसा स्पर्शा दृष्टि च इंद्रिय संगीता अस्ति। ठीक है, तो छात्रों इस श्लोक का अन्वय करने के लिए हमको इसका अन्वय के बाद संदर्भ करना है और संदर्भ में हमने ये बातें बताई हैं कि प्रस्तुत श्लोक जो है वो महाभारत से संग्रहित Sanskrit साहित्य के पद्यपुरुषम के वृक्षाणां चेतनत्वम शीर्षक से लिया गया है। और इस अवतरण में छात्रों महर्षि भृगु ने पंच महाभूतों के साथ पांच इंद्रियों के यानी पांच ज्ञान इंद्रियों के यानी सेंस ऑर्गन्स के विषय में भी वर्णन किया है। तो छात्रों देखिए, इत एतै पंच भी भूतै युक्तम स्थावर जंगम अस्ति, यानी महर्षि भृगु क्या कह रहे हैं कि इत एतै यानी इस प्रकार से, पंच भी यानी पांच, भूतई यानी भूतों से युक्त, युक्तम यानी युक्त यानी बना हुआ या जड़ा हुआ, स्थावर जंगम अस्ति यानी स्थावर यानी जड़ और जंगम यानी चेतन, तो जंगम चेतम अस्ति, स्थावर जंगम अस्ति। तो यानी वो क्या बता रहे हैं कि स्थावर जंगम यानी जड़ और चेतन का रूप ही यह संसार है। ठीक है छात्रों, तो वो क्या बता रहे महर्षि भृगु कि इत एतै पंचभी भूतै यानी इस प्रकार से इन पांच महाभूतों के द्वारा युक्त या पांच महाभूतों से जड़ा हुआ स्थावर जंगम अस्ति यानी जड़ और चेतन रूपी यह संसार है। श्रोत्रम यानी कान, घ्राणम यानी नाक, रसः यानी जीभ, स्पर्शा यानी टच और दृष्टि यानी आंख, च इंद्रिया संगीता अस्ति यानी ये पांच जो हैं वो इंद्रिय हैं और इंद्रिय नाम संगीता यानी नाम वाले हैं। तो उन्होंने बताया कि कान, नाक, रसना, स्पर्श और दृष्टि जो है ये पांचों इंद्रिय नाम वाले हैं। देखिए पिक्चर में मैंने आपको दिखाया है। तो इस प्रकार समझ में आ गया छात्रों आपको कि इत एतै पंचभी भूतै युक्तम स्थावर जंगम अस्ति, अर्थात इस प्रकार इन पांच महाभूतों से युक्त जड़ और चेतन रूपी यह संसार है। कान, नासिका, रसना, स्पर्श, त्वचा और दृष्टि, ये पांचों जो हैं ये हमारे सेंस ऑर्गन्स हैं, यानी पांचों इंद्रिय नाम वाले हैं। ठीक है छात्रों, ना इसमें विशेष है स्थावर जंगमम में द्वंद्व समास है कि स्थावराश्च जंगमाश्च इति एतेषां समाहारा द्वंद्व समास। संधि हो रही है छोटी छोटी, वो तो आप सब कर लेंगे। नाउ श्लोक नंबर चार छात्रों, इसमें अब महर्षि भारद्वाज बोल रहे हैं। तो देखिए भारद्वाज क्या कह रहे हैं। पंचभिर यदि भूतैस्तु युक्ता स्थावर जंगमा स्थावराणाम न दृश्यन्ते शरीरे पंच धातु। उन्होंने क्या कहा भारद्वाज जी ने? <coughs> पंचभीर यदि भूतैस्तु युक्ता, यहाँ सब में संधि हो रही, विसर्ग संधि है। देखिए पंचभीर यदि यानी पंचभी प्लस यदि, भूतैस्तु भूतै प्लस तु युक्ताः स्थावर जंगमाः स्थावराणाम न दृश्यन्ते शरीरे पंच धातुः, यानी शरीर को पंच धातु बताया है। देखिए क्या कह रहे हैं। अब वही श्लोक का अन्वय करने के लिए हमको कर्ता, कर्म, क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना ही अन्वय कहलाता है। तो इस श्लोक का अन्वय देखिए कि यदि स्थावर जंगमा पंच भी भूतै युक्ताः सन्ति तर्हि तु स्थावराणां शरीर पंचधात्वा कथम न दृश्यन्ते। यानी उन्होंने क्या कहा उसके बारे में, भारद्वाज जी के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। <coughs> पहले संदर्भ जान लीजिए कि प्रस्तुत श्लोक जो है वो महाभारत से संग्रहित Sanskrit साहित्य के पद्य पीयूषम के वृक्षाणां चेतनत्वम शीर्षक से लिया गया है और इस अवतरण में महर्षि भारद्वाज शक प्रकट करते हैं, यानी संदेह प्रकट करते हैं कि जड़ जीवों में जब ये पांच तत्व नहीं है, यदि हैं तो वो दिखाई क्यों नहीं देते हैं। यानी उन्होंने जल, अग्नि, वायु ये सबको देखने की बात कही। तो देखिए छात्रों, यदि स्थावर जंगमा पंच भी भूतै युक्ताः सन्ति, ठीक है, तो यदि यानी यदि, ठीक है, फिर यदि यानी यदि स्थावर जंगमा पंच भी भूतै यानी यदि ये जड़ और चेतन पांच तत्वों से मिलकर बने हुए हैं, युक्ताः सन्ति यानी युक्त हैं या बने हुए हैं, तरही यानी तो, तू यानी तो स्थावराणाम शरीर यानी तो वृक्षों के शरीर, स्थावराणाम यहाँ पे वृक्ष के लिए कहा गया है, तो स्थावराणाम यानी वृक्षों के शरीर यानी शरीर में पंच धातुआ यानी पांचों धातुएं या पांचों तत्व कथम न दृश्यन्ते यानी क्यों नहीं दिखाई देते हैं। जैसे हमारे शरीर में दिखाई देता है, रक्त है पानी का, ठीक है, और ठोस पदार्थ जो है वो पृथ्वी का, तो उसी तरह से जब वृक्षों में भी ये सब चीजें हैं तो वो हमको दिखाई क्यों नहीं देती, ऐसा भारद्वाज जी कहते हैं। <clears throat> तो वो क्या कह रहे हैं कि यदि ये जड़ और चेतन पांच तत्वों से युक्त होते हैं तो वृक्षों के शरीर में ये पांच तत्व क्यों नहीं दिखाई देते हैं। अतः वृक्षों में भी चेतना शक्ति का अभाव है, यानी वृक्षों में जागृति नहीं है, वो प्राण नहीं है, प्राणवान नहीं है, वो सांस नहीं लेते। विशेष यदि स्थावर जंगमा स्थावराश्च जंगमाश्च में द्वंद्व समास से पहले भी बताया, भूतस्तु में संधि हो रही है, भूत प्लस तू विसर्ग संधि। नौ श्लोक नंबर पांच भारद्वाज जी कहते हैं कि अनुष्माणा चे माणाम चेष्टानाम घनानाम चैव तत्वतः वृक्षाणाम न उपलभ्यन्ते शरीरे पंच धात्वा। <clears throat> क्या कह रहे हैं? अनुष्माणाम चेष्टानाम घनानाम चैव तत्वतः वृक्षाणाम न उपलभ्यन्ते शरीरे पंच धात्वा। छात्रों, कर्ता कर्म क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करने के लिए हमको अन्वय करना है। तो इस श्लोक का अन्वय देखिए छात्रों, अनुष्माणाम अचेष्टानाम घनानाम च वृक्षाणाम शरीरे तत्वतः पंच धात्वा न उपलभ्यन्ते। छात्रों, अब अन्वय के बाद हमको हर श्लोक में संदर्भ करना होता है, तो इसमें भी संदर्भ में वही बात है कि प्रस्तुत श्लोक जो है वह महाभारत से संग्रहित है और पद्य पीयूषम के वृक्षाणाम चेतनत्वम शीर्षक से लिया गया है। और इस अवतरण में महर्षि भारद्वाज वृक्षों के शरीर में पांच भूतों की सत्ता में <clears throat> संदेह व्यक्त करते हुए कहते हैं। क्या कह रहे हैं कि अनुष्माणाम, अनुष्माणाम अनु अन प्लस उष्माणाम, यानी अन यानी नहीं, हटा हुआ, तो उष्मा से रहित, अचेष्टा नाम यानी चेष्टा से यानी गतिशीलता से रहित, घनानाम यानी ठोस रूपों से रहित, वृक्षाणाम यानी वृक्षों के <coughs> शरीर में तत्वतः यानी तत्व, पंच धात्वा यानी पांच धातु न उपलभ्यन्ते यानी नहीं उपलब्ध होते हैं। तो क्या बता रहे हैं महर्षि भारद्वाज कि उष्मा से रहित और चेष्टा से रहित यानी गतिशीलता से रहित और घना नाम च यानी और ठोस रूपों से रहित वृक्षाणाम यानी वृक्षों के शरीर, शरीरे यानी वृक्षों के शरीर में तत्वता यानी वास्तविक रूप में पंचधात्वा यानी पांच भूत तत्व न उपलभ्यन्ते यानी नहीं पाए जाते हैं। तो वो क्या कह रहे हैं कि उष्मा से रहित आज चेष्टा से रहित यानी उष्मा रहित और चेष्टाहीन और ठोस रूप वृक्षों के शरीर में वास्तविक रूप से पांच भूत तत्व न उपलभ्यन्ते यानी नहीं पाए जाते हैं। न उपलभ्यन्ते यानी नहीं पाए जाते हैं। छात्रों थोड़ा सा मिस्टेक था, सही हो गया। तो छात्रों विशेष में अनुष्माणाम अविद्य में आपका तत्पुरुष समास है, अविद्यमाना उष्मा येषाम ते अनुष्माणाम तेषाम, यानी यहाँ पर तत्पुरुष समास है। ठीक है, तो छात्रों इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में आपने महर्षि भारद्वाज द्वारा रचित तीन श्लोक पढ़े और इन तीनों श्लोकों के माध्यम से एक श्लोक महर्षि भृगु का था और दो श्लोक महर्षि भारद्वाज का था। जब महर्षि भृगु ने बता दिया कि सारा का सारा शरीर हमारा पांच भूत तत्वों से बना है, भौतिक तत्वों से, तो फिर महर्षि भारद्वाज कह रहे हैं कि जब हमारा शरीर पांच भूतों भूत भौतिक तत्वों से बना है तो फिर ये पांच भौतिक तत्व वृक्षों में दिखाई क्यों नहीं देते हैं अगर वृक्षों में चेतनता है तो। ठीक है छात्रों, तो छात्रों इसी के साथ यह अंश हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। आज के इस अंश में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।